हेलो बच्चों, स्वागत है आपके और अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। आज हम इस video में आपको बताएंगे कि pakshiyon mein ling nirdharan कैसे होता है। जी हाँ बच्चों, इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि pakshiyon mein ling nirdharan कैसे होता है। तो बच्चों, सबसे पहले हेडिंग डालेंगे pakshiyon mein ling nirdharan. इसमें लिखेंगे pakshiyon में लिंग गुणसूत्र जेड और डब्लू होते हैं, यानी कि बच्चों जो पक्षी होते हैं उसमें गुणसूत्र जेड और डब्लू के रूप में पाए जाते हैं। नर पक्षी में जेड जेड गुणसूत्र पाए जाते हैं, यानी कि बच्चों जो नर पक्षी होते हैं उसमें जेड जेड गुणसूत्र पाए जाते हैं और मादा पक्षी में जेड डब्लू गुणसूत्र पाए जाते हैं। जो नर पक्षी होते हैं उसमें जेड जेड गुणसूत्र पाए जाते हैं और जो मादा पक्षी होते हैं उसमें जेड डब्लू गुणसूत्र पाए जाते हैं। यही गुणसूत्र pakshiyon mein लिंग का निर्धारण करते हैं, यानी कि जो नर पक्षी में जेड जेड गुणसूत्र पाए जाते हैं और मादा पक्षी में जेड डब्लू गुणसूत्र पाए जाते हैं, यही गुणसूत्र pakshiyon mein लिंग का निर्धारण करते हैं। नर पक्षी को समयुग्मकी कहते हैं क्योंकि इसमें जो गुणसूत्र होते हैं जेड जेड के रूप में होते हैं, इसलिए इसे कहते हैं समयुग्मकी। तथा मादा पक्षी को विषम युग्मकी कहते हैं क्योंकि इसमें जो गुणसूत्र होते हैं वो जेड और डब्ल्यू के रूप में होते हैं। अब हम बच्चों कराएंगे नर पक्षी और मादा पक्षी में क्रॉस। यदि नर पक्षी का जेड गुणसूत्र, यदि नर पक्षी का जेड गुणसूत्र मादा पक्षी के जेड गुणसूत्र को निषेचित करता है तब नर पक्षी का निर्माण होता है। यदि नर पक्षी का जेड गुणसूत्र मादा पक्षी के डब्लू गुणसूत्र को निषेचित करता है तब मादा पक्षी का निर्माण होता है। तो हम कह सकते हैं कि इसमें पचास प्रतिशत नर पक्षी होंगे और पचास प्रतिशत मादा पक्षी होंगे। तो बच्चों ये था pakshiyon mein ling nirdharan. तो बच्चों अगर मेरा video ये आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर तथा subscribe करना ना भूलें।